जेहिन स्वागत है आपका हमारी पाठशाला सेंटर में हम जिला पंचायत की सनरचन उसका आरक्षन प्रतम सम्मिलन की अवधी देख लिए हैं आज हमको पढ़ना है अध्यक्ष उपाध्यक्ष का अविश्वास प्रस्ताव यह वीडियो हम बहुत सौट में खतम करने वाल है क्योंकि इससे पहले हमने सेम सेम चीजे देख चुके हैं तो आज हम देखते हैं अध्यक्ष पाध्यक्ष का अविश्वास प्रस्ताव तो वी किनके द्वारा लाया जाता है तो अविश्वास प्रस्ताव आपका लाया जाता है एक बटे तीन हस्ताक्षित आविदन पर कि कि थेक्ष की अपकी जिलज सगरीयु यहुथ उनको कफ़पन करें थुछने हैं। जो इनको कम तॉसक करने रहे हैं, या फिर आपके पंचायत मेशाम करने हैं। तो उसके अधार पर आपकी अजासक बुलाना जाहएं अब आविसवासपरस्ताव लाना है। यदि उपास हो गया तो आप उस दिन से उध्पद के लिए लायक नहीं रहोगे, आप उस पद को छोड़ दोगे, किवल सदस्य का पद आपका यथावाद बता बना रहेगा जब तक आप उस पद में रहेगा, तो यह है, कुल सदस्य का एक बटे तीन हस्ताक्षित आविदन पर आपको कलेक्टर को आविदन करना पड़ेगा, अध्यक्ष उपाध्यष का एक सांत लाना चाहते हैं, तो आपको अलाग अविदन करना पड़ेगा, एक ही आविदन में आप अध्यक्ष उपाध्यष का आविश्वास प्रस्ताव नहीं ला सकते हैं, कलेक्टर को जिस जिस तारीक से आप आवेदन शौपेंगे उस तारीक के पंदर देन के भीतरफ क्लेक्टर एक सम्मिलन बुलाता है. और उस सम्मिलन की सुचना आप सभी sadasya, आप मत मान लीजगे आपको बोलो. सदस्यों को, सुचना साथ दिन पहले sadasya को दी जाती है। कि आप मतलब आप लोगों ने जो आवेदन किया था उसके परिपालन में हमने कारवाही करते हुए साथ दिन उनका एक सम्मिलन बुलाया है उस सम्मिलन में आप साधा रामंत्रित है अब उपस्तित अब यह कैसे होगा मैंने जरूर लिग दिया लाइन को पर उसके लाइन से केस में आपका SDO, SDM या नाइप तहसिलदार का रिंक अधिकारी करता था जनपत के लिए आपका कलेक्टर करता था अधिक्षता लेकिन जिला पंचायत के केस में आपका संचालक पंचायत को आना पड़ता है अधिक्षता करने के लिए आपकी अधिक्षपा अधिक्षत उ उसके बाद जैसे आप सम्मिलन बुलाए जाएगा तो सभी सद्ध से लोग यहां पर आएंगे यह सभी सद्ध से आ गया और यह हो गया हमारा संचालक पंचायत यह बोलेगा इस तीन बाई एक किसी एक सपंच को कि बताइए भी आपने किस कारण यह सम्मिलन बुलवाया है क् दिक्कत है आपको तो इसमें से कोई एक सद्ध से खड़ा होगा और अपनी बात पूरी रखेगा और पूरी जो लिखित में बोलेगा या जो भी बोलेगा साक्ष सहित प्रस्तूत करेगा कि हमारा सद्ध काम नहीं करता यह सब बात जो भी है उस बात हो कि पूरी चर्चा ह होगी सभी के साथ उसके बाद उसके बाद एक फ्लोर टेस्ट होगा एक medals होगा कि कौन इस सद्ध के विपक्ष में है और कौन इस सब्ढ़ो अद्यक्ष एस अद्यक्ष उपाद्यक्ष के विरुद है और कौन नहीं है तो एक लिखित में चुनाओ या वोट डाला और ये तीन बटे चार गठित करने वाले, जिला पंचात को गठित करने वाले सदस्यों के दो बटे तीन से अधीक होना चीए, तभी आपका अविस्वास प्रस्ताव पास होगा, इसमें समाने भूमत नहीं रखा गया है, इसमें कुछ अधीक कड़नियम रखे गया है, ठीक ह पद ग्रहन करने के एक वर्स के भीतर नहीं ला सकते, अन्तिम जैसे एर खतम होने वाला है, जिला पंचायत का पांस सर पूर्ण होने वाला है, तो उसके जस्ट छे मैने जदी आप नहीं ला सकते, आपको लगता भी है कि अविस्वास प्रस्ताव लाने योगी है, फिर भी उसको अविस्वास प्रस्ताव से खटा भी देंगे, तो भी चुनाव करवाना है, उससे अच्छा छे महने पहले चुनाव होने ही वाला है, तो कहीं लिए इतना सासन अपना खर्च करेगा, इसलिए नहीं लाने देता, अब प्रतम अविस्वास प्रताव जाद या ना पंदर दिन के भितर, ग्राम पंचयत के वधी में साथ दिन था, जनपत पंचयत में वो दस दिन हो गया, और जिला पंचयत में वो पंदर दिन हो गया, और संचालक 45 दिन में अपना जवाब देता है, जनपत और ग्राम पंचयत के के केस में कलेक्टर आपका 30 दिन के भितर जवाब देता था और इसमें 45 दिन के भी तर आपका संचाला पंचायत जवाब देगा तो आज का वीडियो हम यहीं खतम करते हैं मिलेंगे नेक्स वीडियो में धन्यवाद